हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel my exam study पे। दोस्तों, मैथ्स मैजिक में आज हम लोगों का जो चैप्टर है वो है percentage का, यानी कि प्रतिशतता का। शुरू से एकदम बेसिक लेवल से पढ़ेंगे। यदि आप लोगों में से किसी को नहीं भी आता है तो इस वीडियो के अंत तक आपको percentage के बेसिक समझ में आ जाएंगे। इसके बाद हम लोग सेकेंड लेवल में चलेंगे, जिसमें हम लोग कुछ टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं उसे कैसे सॉल्व करें इसके बारे में सीखेंगे। दोस्तों, इसके पहले मैंने percentage के देने के पहले मैंने आपको बोर्ड मास के नियम, सिंप्लीफिकेशन कैसे करते हैं, एलसीएम एचसीएफ कैसे करते हैं, ये सभी भी बताए हैं। तो अगर आपने उस वीडियोस को नहीं देखा है तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है, चैप्टर है मैथ में, वो है percentage. सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि percentage का अर्थ क्या होता है। तो दोस्तों, जब हम ये देखिए percentage के वर्ड को स्प्लिट करते हैं तो हमें दो वर्ड मिलता है, पर और सेंट। सेंट यानी कि सैकड़ा यानी कि सौ, और पर यानी कि प्रति। प्रति सैकड़ा को ही percentage कहते हैं। कैसे, फॉर एग्जाम्पल समझते हैं। जैसे हमने कहा कि हमारे मैथ में सेवेंटी परसेंट मार्क्स आए, यानी कि हमारे जो मैथ में सेवेंटी परसेंट मार्क्स आए, यानी कि हमारे मैथ में सौ में से सत्तर मार्क्स आए। कभी-कभी आप लोग देखते हैं कि बारिश हो जाती है और कक्षा में विद्यार्थी कम आते हैं, तो टीचर बोलते हैं आज फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट्स की उपस्थिति है, यानी कि फिफ्टी परसेंट यानी कि सौ में से पचास बच्चे ही हैं जो क्लास में उपस्थित हैं। ठीक है, जब हम दूसरे शब्दों में कहते हैं percentage को, तो percentage का मतलब होता है कि percentage वह भिन्न है जिसके हर में सौ होता है। percentage वह भिन्न है जिसके हर में सौ होता है। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स लेकर समझते हैं कि कैसे। जैसे कि यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं। ये है percentage. क्वेश्चन है हमारा दस परसेंट, तो दस परसेंट को हम कैसे लिखेंगे? जब आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पे इस तरह का एक सिंबल बना हुआ है, इस सिंबल को ही मैथ में percentage कहा जाता है। और जब ये सिंबल रहे तो इसे हम क्या कहते हैं, percentage कहते हैं। और यहाँ पे आपका एग्जाम्पल क्या है, दस परसेंट। तो दस परसेंट को हम कैसे लिखेंगे, दस बटे सौ। क्यों? क्योंकि अभी हमने पढ़ा था कि percentage वह भिन्न है जिसके हर में सौ होता है। तो यहाँ पे कितना लिखा हुआ है, दस परसेंट। तो हम क्या करेंगे, दस बटे सौ कर देंगे। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि दस के जो हर, ये जो भिन्न है दस बटा सौ, इसके हर में क्या है, सौ है। नेक्स्ट जो एग्जाम्पल है हमारा वो है बीस परसेंट। बीस परसेंट तो इसे भी हम कैसे लिखेंगे, बीस बटे सौ।
नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। नेक्स्ट है पचास प्रतिशत। तो इसे percentage या प्रतिशत कुछ भी कहें, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि प्रतिशत वह भिन्न है जिसके हर में सौ होता है, तो इस तरह से हमने पचास बटे सौ लिख दिया और ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है पच्चीस प्रतिशत, यानी कि पच्चीस बटे सौ। उसी तरह से चाहे कितनी भी बड़ी संख्या हो, जैसे कि हमने यहाँ पे सौ से ज़्यादा बड़ी संख्या ली है एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी प्रतिशत, तो ये क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी बटे सौ, क्योंकि यहाँ पे एक सौ अस्सी के साथ प्रतिशत लगा हुआ है, ये प्रतिशत का सिंबल है, तो ये हो गया क्या एक सौ अस्सी बटे सौ। उसी तरह से एक सौ बीस प्रतिशत, तो एक सौ बीस बटे सौ। नेक्स्ट है दो सौ प्रतिशत, यानी कि दो सौ बटे सौ। अब यहाँ पे दोस्तों आपसे ये प्रश्न पूछा जाए कि x प्रतिशत कैसे लिखाएगा, x या फिर कहें कि x प्रतिशत को भिन्न में लिखिए, तो अभी मैंने आपको बताया कि प्रतिशत वह भिन्न है जिसके हर में सौ होता है। अब हमारे पास जो क्वेश्चन आया है वो क्वेश्चन कह रहा है क्या कि हमें x प्रतिशत को भिन्न में लिखना है, तो इसे भी हम कैसे लिखेंगे x बटे सौ। या फिर जब प्रश्न ये आ जाए कि बाई प्रतिशत को भिन्न में लिखिए, तो बाई प्रतिशत बराबर भी हम क्या लिखेंगे बाई बटे सौ, क्योंकि प्रतिशत का मतलब ही होता है कि वह भिन्न के हर में सौ रहता है, ठीक है। अब इसी पे बेस्ड हम लोग कुछ percentage से जुड़े हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो कि एकदम बेसिक्स है, और उस बेसिक्स जब आप जान जाएंगे तो percentage के जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करने में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। दोस्तों ये जो बेसिक्स क्वेश्चन है ये बिना पेन और पेपर के बनाने के लिए है, लेकिन मैं अभी आपको समझा रही हूँ। जब आप एक बार समझ जाएंगे अच्छे से तो आप बिना पेन और पेपर के यूज़ किए आप बता सकते हैं। जैसे कि टाइप वन में हम लोगों ने लिया है निम्न प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदले। दोस्तों इसके पहले हम लोगों ने कुछ एग्जाम्पल्स लिए थे जिसमें हम लोगों ने प्रतिशत को बदला था भिन्न में, जैसे दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत। और उसी तरह हमारा ये जो प्रश्न है इसमें कह रहा है कि हमें प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदलना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा पहला एग्जाम्पल है या फिर कहें पहला क्वेश्चन है वो है दस प्रतिशत। अब इसे मैंने आपको भिन्न में लिखने के लिए बताया था कि कोई भी प्रतिशत जब रहे और जब हम उसे भिन्न में लिखते हैं तो हर में क्या होता है, हमेशा सौ होता है। और यहाँ पे लिखा हुआ है दस प्रतिशत, यानी कि दस के हर में भी कितना है, सौ है। अब देखिए जब हम इसे साधारण भिन्न में बदलेंगे तो सबसे पहले हम इसे छोटा करेंगे, काटना शुरू करेंगे, ठीक है। तो दस दहें के कितना होता है, सौ होता है। तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ पे एक बच गया, तो हमारा आंसर कितना हो गया, एक बटे दस। तो दस प्रतिशत को जब हमने साधारण भिन्न में बदला तो वो क्या हो गया, एक बटे दस हो गया। चलिए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है बीस प्रतिशत। तो दोस्तों अब बीस प्रतिशत है और प्रतिशत का मतलब क्या होता है कि हर में हमेशा सौ रहता है, इसलिए हमने लिख दिया बीस बटे सौ। और जब हम इसे काटेंगे तो देखिए बी पचे के सौ पाँच बार में कट गया और अंश में कुछ नहीं बचा तो बच गया एक, और फिर हमारा भिन्न क्या हो गया, एक बटे पाँच। उसी तरह जो हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो है पचास प्रतिशत। प्रतिशत यानी कि हर में सौ, तो हमने यहाँ पे लिख दिया है पचास बटे सौ। और जब हम इसे काटेंगे तो पचास दूने के सौ, तो ऊपर कुछ नहीं बचा, अंश में कुछ नहीं बचा, इसलिए हो जाएगा एक बटे दो। ये हमारा भिन्न हो गया पचास प्रतिशत का। उसी तरह हम लोगों ने लिया है दोस्तों यहाँ पे चालीस प्रतिशत। अब देखिए चालीस प्रतिशत को हमने कैसे काटा, जीरो से जीरो काट दिया और दो दूने के चार और पाँच दूने के दस, यानी कि दो के पहाड़ा से दोनों ही कट गए। तो जब आपको हर और अंश में कोई भी आ, काटना हो, भिन्न बनाना हो, साधारण भिन्न बनाना हो, उसे छोटा करना हो, तो आप ऐसे पहाड़े से काटिए जो दोनों से कट जाए। जैसे कि देखिए हमने जीरो से जीरो को काट दिया, चालीस बटे सौ को, जीरो को जीरो से काट दिया। अब यहाँ पे क्या है चार और यहाँ पे क्या है दस। तो हम दो के पहाड़े में देखते हैं तो दो दूने के चार भी आता है और जब हम दो के पहाड़े में देखते हैं तो दो पचे के दस भी आता है। तो इस तरह से जो हमारा भिन्न हो गया है चालीस परसेंट का, वो क्या हो गया है दो बटे पाँच। उसी तरह से हम लोगों ने नेक्स्ट एग्जाम्पल लिया है अस्सी प्रतिशत। अस्सी प्रतिशत तो इसे भी हमने क्या किया, अस्सी बटे सौ कर दिया, क्योंकि लिखा हुआ है अस्सी प्रतिशत और अभी हमने बताया था कि प्रतिशत हुआ भिन्न है जिसके हर में सौ होता है। तो देखिए दोस्तों इसे हम जीरो से जीरो काट देंगे। अब हम जब दो बार में लगाते हैं तो दो चौके के आठ और दो पचे के दस, तो हमारा भिन्न हो गया तैयार अस्सी प्रतिशत का क्या, चार बटे पाँच। उसी तरह से हम लोगों ने यहाँ पे लिया है एक सौ बीस प्रतिशत। तो देखिए जीरो से जीरो डिवाइड हो गया और छः दूने के बारह, पाँच दूने के दस, तो दो के पहाड़ा से दोनों लग रहा है, बारह भी और दस भी। तो इस तरह से जो एक सौ बीस प्रतिशत का हमारा भिन्न आया है वो क्या है, छः बटे पाँच है। अब दोस्तों टाइप टू में हम लोग जानेंगे कि भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदलते हैं। अभी इसके पहले हम लोगों ने जाना कि प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदले, अब हम लोग जानेंगे कि भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदलते हैं। तो दोस्तों कोई भी भिन्न हो, किसी भी भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, सौ से गुना करते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे एग्जाम्पल ले लिया है, हमसे हमारा प्रश्न कह रहा है कि एक बटे दस को, जो कि एक भिन्न है एक बटे दस, उसे हमें बदलना है प्रतिशत में। तो एक बटे दस को हम प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले एक बटे दस और प्रतिशत में हमें बदलना है इसलिए हम इसे सौ से गुना कर देंगे।
अब देखिए जब हम इसे सॉल्व कर रहे हैं तो हमारे पास कितना यहाँ पे बच गया है, दस एकम दस। तो इस तरह से हमारा आंसर आ गया है दस प्रतिशत। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, एक बटे बीस को हमें बदलना है प्रतिशत में। तो बिल्कुल वही तरीका अपनाएंगे, एक बटे बीस लिखेंगे और हमें चूंकि प्रतिशत में बदलना है इसलिए हम इसे सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, गुना कर देंगे। अब जब आप बीस का पहाड़ा पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि बी पचे सौ होता है और इस तरह से एक बटे बीस जो कि एक भिन्न है उसे प्रतिशत में बदलने पर हमारा आंसर कितना आ गया है, पाँच प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट प्रश्न है चार बटे पाँच और चार बटे पाँच को भी हमें बदलना है प्रतिशत में, जिसके लिए हमने यहाँ पे गुना किया है सौ से। अब जब हम इसे गुना करेंगे तो आप देखिएगा कि जब हम इसे पाँच से बीस बार में काट, पाँच से काटते हैं सौ को तो बीस बार में कट जाता है क्योंकि बी पचे सौ, और चूंकि बीस को हम चार से गुना करेंगे तो चार दूनी के आठ और ज़ीरो के ज़ीरो, यानी कि हमारा आंसर कितना हो गया, अस्सी प्रतिशत। तो चार बटे पाँच जो कि एक भिन्न है उसे हम लोगों ने जब प्रतिशत में बदला तो हमारा कितना प्रतिशत आया, अस्सी प्रतिशत। दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि भिन्न को हम प्रतिशत में कैसे बदलते हैं और इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही आसान है और जब आप प्रतिशत को बनाएंगे, प्रतिशत के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो ये सभी क्वेश्चन आपको क्वेश्चन सॉल्विंग के बीच में मिलेंगे। तो जब आप इसे बेसिक्स में ही शुरू में ही अच्छे से आ, याद कर लीजिएगा, अच्छे से समझ लीजिएगा तो आपके लिए आगे क्वेश्चंस को सॉल्व करना काफ़ी इजी हो जाएगा। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा एक बटे पाँच जो कि एक भिन्न है और इसे भी हमें बदलना है प्रतिशत में। इसके लिए हम क्या करेंगे, सौ से गुना करेंगे। जैसे ही हमने गुना किया तो हम देखते हैं कि पाँच जो है सौ को काट देता है बीस बार में, बी पचे के सौ। तो इस तरह से एक बटे पाँच को जब हमने प्रतिशत में बदला तो हमारा आंसर कितना आया, बीस प्रतिशत। चलिए दोस्तों एक और एग्जाम्पल है एक बटे दो जो कि एक भिन्न है और इसे हमें बदलना है प्रतिशत में। तो प्रतिशत में बदलने के लिए हमने आपको बताया कि कोई भी भिन्न रहे उसमें हमें सौ से गुना कर देना है। अब गुना करने के बाद हमने देखा कि यहाँ पे ये जो दो है पचास बार में सौ को काट रहा है क्योंकि पचास दूने के सौ। तो हमारा एक बटे दो जो कि एक भिन्न है उसको प्रतिशत में बदलने पे कितना प्रतिशत आया, पचास प्रतिशत। चलिए आगे देखते हैं। अब जो दोस्तों हमारा नेक्स्ट टाइप है टाइप थ्री, वो हमारा है कि प्रतिशत को हमें दशमलव में बदलना है। प्रतिशत को हमें दशमलव में बदलना है। तो दोस्तों इससे हम दशमलव में बदलने से पहले सबसे पहले एकदम शुरुआती क्वेश्चन में पहुंच जाते हैं टाइप वन में, जहां पे हम लोगों ने प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदलना सीखा था। किसी भी प्रतिशत को जब हम साधारण भिन्न में बदलते हैं, जैसे कि यहाँ पे है x प्रतिशत, और जब हम इसे साधारण भिन्न में बदलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, x बटे सौ हो जाएगा। अब जब हम भिन्न के फॉर्म में ले आएंगे इसे, तब हम इसे दशमलव में आसानी से बदल पाएंगे।
तो इसी तरह हमारा ये जो प्रश्न है कि बत्तीस प्रतिशत को हमें बदलना है भिन्न में, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले बत्तीस को हम भिन्न में ले आएंगे। तो चूंकि यहाँ पे बत्तीस के साथ प्रतिशत लगा हुआ है, percentage लगा हुआ है, इसलिए हर में क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। अब हमें इसे बदलना है दशमलव में। दोस्तों दशमलव में कैसे बदलते हैं देखिएगा। सबसे पहले हम हर में जीरो को काउंट करेंगे, तो यहाँ पे कितने ज़ीरो हैं, दो ज़ीरो हैं, ठीक है। अब जो हमारा अंश है उसके हम दाईं ओर से दो बार काउंट करेंगे, एक और दो, खत्म हो गया। अब जो बचा है वहाँ पे हमें पॉइंट दे देना है। तो इस तरीके से हम दशमलव में कन्वर्ट करते हैं किसी भी भिन्न को। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, जो हमारा क्वेश्चन है वो है fifty eight percent. Fifty eight percent को हमें दशमलव में बदलना है, लेकिन उसके पहले हम इसे कन्वर्ट करेंगे भिन्न में। तो भिन्न में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या कर देंगे, अंठावन बटे सौ। सौ क्यों? क्योंकि अंठावन के साथ फिफ्टी एट के साथ percent लगा हुआ है और percent हमेशा भिन्न के हर में होता है, सौ हमेशा भिन्न के हर में होता है। अब हमने आपको बताया कि दशमलव में हम कैसे बदलते हैं, तो हमने जीरो नीचे से काउंट किया तो यहाँ पे हर में दो ज़ीरो हैं। अब हम दाईं ओर से चलेंगे हंस अंश में और देखते हैं कि दो अंक कहाँ पे ख़त्म होता है। तो पहला अंक में तो आठ है और दूसरे अंक में पाँच है। तो इस तरीके से जो हमारा आंसर आएगा वो होगा फिफ्टी एट दशमलव पाँच आठ। तो जब हम अंठावन प्रतिशत को यानी कि फिफ्टी एट percent को हम लोगों ने दशमलव में बदला तो हमारा आंसर आया है दशमलव पाँच आठ। चलिए एक और एग्जाम्पल ले लें। दोस्तों ये है एग्जाम्पल दो सौ दस प्रतिशत जिसे हमें बदलना है दशमलव में, ठीक है। दशमलव में बदलने से पहले हम क्या करेंगे, इसे भिन्न में बदलेंगे और भिन्न में बदलने के लिए हम करेंगे दो सौ दस बटे सौ, क्योंकि प्रश्न क्या है दो सौ दस प्रतिशत, प्रतिशत हमेशा कहाँ होता है, सौ हमेशा कहाँ होता है, तो हर में होता है। अब देखिए इसे भिन्न में बदलने से पहले हम देख रहे हैं कि ये जीरो से जीरो कट रहा है, ठीक है। अब ना तो दस सौ इक्कीस को काट सकता है और ना कोई ऐसा पहाड़ा है जो इन दोनों को काट सकता है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि जब हम इसे भिन्न में बदलेंगे, दशमलव में बदलेंगे, तो यहाँ नीचे की ओर कितना ज़ीरो है, वन ज़ीरो है। अब हमें ऊपर से काउंट करना है, चूँकि ये ज़ीरो से तो ये ज़ीरो कट चुका है। अब हम ऊपर से काउंट करते हैं तो पहले नंबर में ये ख़त्म हो जाता है दाईं ओर से गिनने पे, तो हमारा पॉइंट आ जाएगा यहाँ पे। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, दो दशमलव एक। दो सौ दस प्रतिशत को जब हमने दशमलव में बदला तो हमारा आंसर आ गया दो दशमलव एक। अब दोस्तों percentage से जुड़े हुए कुछ ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं जिसे मैंने अभी आपको बताया है टाइप वन, टाइप टू और टाइप थ्री में।
तो दोस्तों यहाँ पे हमारा प्रश्न आ गया है, प्रश्न नंबर वन, चालीस रुपए को जब चालीस रुपए का बीस प्रतिशत क्या होगा? चालीस रुपए का बीस प्रतिशत क्या होगा? दोस्तों गौर से समझिएगा इस क्वेश्चन को कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। चालीस रुपए का बीस प्रतिशत क्या होगा? का का मतलब क्या होता है? गुना होता है। इसे मैंने आपको बॉडमास पढ़ाते समय बताया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उसे जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो दोस्तों चालीस रुपए का बीस प्रतिशत क्या होगा? तो हमने यहाँ लिख दिया चालीस। का मतलब क्या होता है? गुने होता है और बीस प्रतिशत। तो दोस्तों अभी मैंने आपको टाइप वन में बताया था कि जब कोई भी संख्या का प्रतिशत हमें निकालने के लिए कहे, जैसे दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, तो हम क्या करते हैं, उसे भिन्न में बदलते हैं और हर में सौ लिखते हैं, यानी कि दस बटे सौ, बीस बटे सौ। तो उसी तरह से हमारा यहाँ पे प्रश्न कह रहा है चालीस रुपए का, चालीस रुपए का का यानी कि गुना बीस प्रतिशत, तो बीस को हम क्या करेंगे, बीस बटे सौ कर देंगे, ठीक है। अब हम जब देखते हैं तो बी पचे के सौ पाँच बार में कट गया और पाँच से ये काट दे रहा है पनी अठी के चालीस, तो क्या हो गया हमारा आंसर आठ हो गया। चूँकि हमारा प्रश्न क्या में था, रुपए में था, इसलिए हम आंसर भी रुपए में देंगे, तो हमारा आंसर हो गया है आठ रुपया। तो चालीस रुपए का बीस प्रतिशत क्या होगा, आठ रुपया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आठ सौ का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा? तो आठ सौ है और का यानी कि गुना और पंद्रह प्रतिशत यानी कि पंद्रह बटे सौ मैंने आपको पिछले टाइप में बताया है कि हम कैसे percent को साधारण भिन्न में बदलते हैं। तो चलिए अब देखते हैं, इसे सॉल्व करते हैं। ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कट गया। अब जब हम पंद्रह और आठ का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक सौ बीस यानी कि एक सौ बीस से। तो इसका हमारा आंसर क्या हो गया है, आठ सौ का पंद्रह प्रतिशत क्या होगा, एक सौ बीस होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं गाइस। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, चार सौ गुने पाँच प्रतिशत, चार सौ गुने पाँच प्रतिशत प्लस बीस गुने पाँच बराबर क्या होगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम इसे सॉल्व करेंगे। तो 400 का 400 यहाँ हमने लिख लिया, गुना लिख लिया, पाँच प्रतिशत यानी कि क्या, पाँच बटे के सौ, बीच में है प्लस और उसके बाद है बीस गुने पाँच, तो बीस गुने पाँच कितने होते हैं, सौ होते हैं। तो अब हमें इसे करना है सॉल्व, ठीक है। सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले जीरो से जीरो को काटेंगे तो पंच के क्या हो गया बीस और बीच में है प्लस, और इसके बाद जब हमने बी पचे गुना किया तो हमारे पास यहाँ आ गया सौ। तो जब हम सौ और बीस को जोड़ेंगे तो हमारे पास आंसर कितना आएगा, एक सौ बीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसी तरह का क्वेश्चन है लेकिन प्लस के जगह पे माइनस है। जैसे हमारा क्वेश्चन कह रहा है अस्सी गुने साठ प्रतिशत माइनस चालीस गुने बीस प्रतिशत, ठीक है। तो देखिए इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो हमने यहाँ अस्सी को लिख लिया, बीच में गुना है गुना लिख लिया। अब साठ प्रतिशत है तो मैंने आपको बताया है कि साठ प्रतिशत को हम भिन्न में कैसे बदलेंगे, साठ बटे सौ करके, बीच में माइनस है तो माइनस का चिन्ह, और चालीस गुने बीस प्रतिशत है यानी कि बीस बटे सौ कर देंगे, ठीक है।
अब देखिए इसे सॉल्व करते हैं हम लोग, जीरो से ये जीरो कट गया, ये जीरो से ये जीरो कट गया, तो आठ छक्के कितना हो गया अड़तालीस, यानी कि फोर्टी एट। अब इधर हम लोगों ने देखा जीरो से ये जीरो कट गया, जीरो से ये जीरो कट गया, चार दूनी की कितना हो गया आठ। और जब अड़तालीस में से हम आठ माइनस कर देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा चालीस, क्योंकि यहाँ पे प्रश्न ही कह रहा था कि हमें माइनस करना है। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने percentage से जुड़े कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व किए हैं और इस क्वेश्चंस में आप देख सकते हैं कि सारे बेसिक्स मैंने आपको जो पीछे बताए हैं इसी वीडियो में, वही सारे बेसिक्स को यूज़ करके हम लोगों ने इसे सॉल्व किया है। तो गाइज़ यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह के बहुत सारे वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहूँगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया guys, thank you so much.